हेलो गाइस मैं हूँ अभिशेग वर्मा वेलकम बैक टू गारीद वर्ड आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ मरूती की न्यू सेग्मेंट की एल्टो तो वीडियो को लाज तक देखे बिना स्किप करें लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही नोटिफिकेशन बैल को ओन कर ले ताकि आप गारीद वल्ड की लेटेश वीडियो से अपडेट रह सके चलो गाइज वीडियो स्टार्ट करते है एल्टो की डैमेंशन के साथ लेंथ है 3600 mm की विट्थ है 1600 mm की और हाइट है 1540 mm की गाइज आप लोग जानते होगे एल्टो मरूति की एक फ्लेक्शिट कार है मरूति हर बर एल्टो को अपडेट करके एक शांदार लुक के साथ साथ फिचर्स भी अपडेट कर देती है अभी की एल्टो में भी मरूति ने कुछ ऐसा ही किया है और नेक्स जेन एल्टो को एक क्रॉस ओवर लाइनप पे लॉंच करेगी अब तक के न्यूज की अकॉर्डिंग बोला जा रहा है नेक्स जेन एल्टो को एक्स प्लेट्फॉर्म पे ही बनाया जा रहा है अब बात करते हैं नेक्स जेन एल्टो के इंजिन की तो न्यू एल्टो में आपको दो इंजिन वैरियंट देखने को मिलेगे एक है 800cc का इंजिन और दूसरा है एक लिटर का पेट्रॉल इंजिन जो की 110BHP का पावर और 1500NM का टॉक पर दूस कहेगा अब बात करते हैं नेक्स जेनरेशन एल्टो के फ्रेंट प्रोफाइल पे तो फ्रेंट में आपको न्यू स्प्लिट LED हेड्लैम्स सेट अप मिलेगा 17 Inches के alloy wheels नये होगे इस model में पिछले किसी बी models में अब तक के Lと में आपको alloy wheels नहीं देखने को मिले थे लेकिन इस segment में आपको alloy wheels देखने को मिले गे और इसमें आपको front में new design bumper मिले गे, back में भी आपको L shape के LED DRLs टेल मेंस देखने को मिले गे गाईज मेरेको नियू एल्टो काफ़ी जाद अच्छी लगी आप लोगों कैसी लगी नियू एल्टो? कमेंट करके बताएं मेरेको फीचर्स की बात करें तो मरूती ने नियू एल्टो को एक अलग प्लेटफॉर्म पे तियार किया है तो features भी आपको बहुत सारे देखने को मिलेगे बस wait करते है इसके launch होने का और guys इस गारी की सबसे अच्छी बात ये है कि ये गारी पास लाक्स के budget की होगी इसके base model आपको 3 लैक के आज़ पास का होगा और company इसको October 2021 में launch कर सकती है आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे थैंक्यू गाइज फो वाचिंग मैं वीडियो